नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज हम तीन Case स्टडीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे। ये तीन केस रिफ्यूज़ल के हैं। ये Crown Immigration के पास इन्होंने संपर्क किया, हमारी बहुत सारी वीडियोस देखी, Visa expert करके, refusal cases expert करके। तो जब हमारी वीडियोस देखी तो तब हमारे पास इन्होंने फिज़िकली विज़िट किया और एक बच्चे या दो बच्चों ने हमारे Whatsapp के ऊपर चैट की हुई है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग केसेस हैं। तीन बच्चे ये रिफ्यूज़ हैं डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ के ऊपर। पहले मैं कंट्रीज़ बता देता हूँ। एक बच्चा ऑस्ट्रेलिया से रिफ्यूज़्ड है, बहुत ही बढ़िया प्रोफाइल है, इसके अंदर जो स्टूपिड थिंग क्या की हुई है वो बताऊँगा साथ में। और एक बच्चा दो बार Canada से रिफ्यूज़्ड है और एक बच्चा दो बार ऑस्ट्रेलिया से, एक बार न्यूजीलैंड से, एक बार Sweden से रिफ्यूज़्ड है। ये तीन Case study है, बहुत ही इंटरेस्टिंग Case study है, क्योंकि जो मार्केट के अंदर ट्रेंड चल रहा है वो इसी टाइप का ट्रेंड चल रहा है। तो अगर आप ये वीडियो देखेंगे Case study की refusal cases से रिलेटेड, तो आप अपने लाखों रुपए बचा सकते हैं, इवन अपना इंपॉर्टेंट टाइम बचा सकते हैं। मैं हर एक वीडियो में बार बार रिपीट करता हूँ, यहाँ पर आपकी एलिजिबिलिटी नहीं बनती तो वी आर सेइंग कि आपकी एलिजिबिलिटी नहीं है अगर आपके पास ये पैरामीटर्स नहीं है। तो हम आपको फिर ये बता देते हैं कि ये टोटली आपका फिफ्टी फिफ्टी चांसेस है अगर आपने यहाँ पर केस डालना है। तो बच्चा अगर वो हमें जेस करता तो तभी हम केस डालते हैं। हमारा कभी भी ये मोटो नहीं रहता कि हमने सिर्फ अपनी रजिस्ट्रेशन फ़ीस लेनी है। और ये केसेस के ऊपर वही हुआ है, सिर्फ कंसल्टेंट का इंटरेस्ट अपनी रजिस्ट्रेशन फ़ीस के टुवर्ड्स था, बच्चे की ऐसी तैसी चाहे फिर जाए, कोई लेना देना नहीं है। सबसे पहले हम ऑस्ट्रेलिया वाले केस की डिस्कस करेंगे। तो बच्चे के देखो परसेंटेज कितने हैं, टेंथ में 85% है, ट्वेल्थ में 86% है। बच्चा कॉमर्स बैकग्राउंड का है और बच्चे ने पीटी की हुई है, फिफ्टी पर, फिफ्टी है पीटी के अंदर। अभी ये बच्चा अगर मेरे पास आता तो I will never ever put his file, his और हर फाइल इन ऑस्ट्रेलिया, अगर इसकी एलिजिबिलिटी वहाँ पर जो असेसमेंट लेवल वन वाली यूनिवर्सिटीज़ में नहीं बनती। और हम क्या करते हैं, हमने सिर्फ अपने बीस हज़ार पच्चीस हज़ार रुपया कमाने हैं। हम बच्चे को आप टोटल रिस्क लेते हैं, कहते हैं मिल गया तो तब भी हमें पैसे मिलेंगे, नहीं मिलेगा तो तब भी नहीं मिलेंगे। और आप ये देखिए कि ऑस्ट्रेलिया के अंदर रिस्क फैक्टर कितना है, एम्बेसी फीसेस देखिए कितनी है, पैंतीस पैंतीस चालीस चालीस हज़ार की एम्बेसी फीसेस ही हैं। फिर मेडिकल बच्चे का होता है, वहाँ पे फीसेस जाती हैं, हेल्थ इंश्योरेंस करवाना पड़ता है और कितना कुछ वहाँ से रिफंड मतलब डिडक्शन होके आती है। ये चीज़ें किसी ने नहीं बतानी। बच्चा भी इसमें, बच्चे का भी फॉल्ट है, बच्चा भी समझता नहीं है। मैं ये नहीं कहूँगा कि कंसल्टेंट ही ऐसे हैं, बच्चे भी उसके अंदर इन्वॉल्व रहते हैं। जब उनको मीठे मीठे लड्डू दिए जाते हैं वो कहता है ठीक है यार, बाकी ना कर रहे हैं, ये एजेंट कहता है करवा लो। और दूसरा, इस बच्चे का जो एडमिशन है वहाँ पर एडवांस डिप्लोमा इन हॉस्पिटैलिटी में कॉलेजों में डालना, कॉलेजों में तो पहले तो कॉलेजों में वीज़ा जो सक्सेसफुल रेट है वो निग्लिजिबल टाइप की है। अगर आप वहाँ की असेसमेंट लेवल वन वाली यूनिवर्सिटीज़ में डालते हैं या टू या थ्री वाली में डालते हैं तो मैक्सिमम चांसेस हैं आपको वीज़ा मिल जाए। इवन एम्बेसीज ने अपनी वेबसाइट के ऊपर जीटी के बारे में दस जेन्युइन टेम्प्रेरी इंटेंट क्या होता है, हम उन्हीं बच्चों को वीज़ा देंगे, आपको भी एटलीस्ट वहाँ पर जाकर पढ़ना चाहिए। पर आप भी पढ़ते नहीं ना, आप तो सिर्फ गारंटी वालों वर्डों पे यूज़ यूज़ जहाँ पर होते हैं वहाँ पर ज़्यादा ट्रस्ट करने की कोशिश करते हैं। तो अभी इसका वहाँ पे वीज़ा अप्लाई किया है, मिलना तो था नहीं। अभी ये बच्चा अगर मेरे पास आता पहले तो मैं उनको ये बताता कि भैया ऑस्ट्रेलिया में और न्यूजीलैंड में वीज़ा डालने का कोई बेनिफिट नहीं है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के अंदर एक एक साल हो गया बॉर्डर नहीं खुले, बच्चे यहाँ पर चीखे मार रहे हैं जिनके वीज़ा आए भी हुए हैं, जिन्होंने आठ आठ बारह आठ आठ लाख से लेकर सोलह सोलह लाख की फीसें भी भेज दी हुई हैं, ऑनलाइन study दे रहे हैं ले रहे हैं, वो बच्चे रो रहे हैं। अगर आपकी प्रोफाइल अच्छी भी होती, firstly I will tell this truth, even Germany के we are very expertise, Germany के हम एक्सपर्टाइज हैं। आज मेरे पास जर्मन के लिए बच्चा आता हो, सबसे पहले मैं उसको प्रॉब्लम बताता हूँ, भाई जर्मन के अंदर बैचलर डिग्री वालों के लिए अपॉइंटमेंट की बहुत ज़्यादा दिक्कत है, इसको अवॉइड करो। जब बच्चा नहीं सुनता तो फिर मैं अप्लाई करता हूँ, क्योंकि मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मैं एक कंसल्टेंट हूँ, एक कैरियर काउंसलर हूँ और मैं भी फादर हूँ। मेरे बच्चे के साथ कोई चीट करता है तो हमें भी दुख लगता है, तो मेरा फ़र्ज़ है कि एटलीस्ट अवेयर जरूर क्लाइंट को करा दें। तो इस कारण ये बच्चे का रिफ्यूज़ हुआ है। अभी बच्चे ने हमें कंसल्ट किया है, इसके लिए मेरे पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। यहाँ पर मैं <coughs> सिंगल बच्चे को भी विद स्पाउस के साथ भी बहुत सारी शेंगन कंट्रीज़ में भेज सकता हूँ। अभी दूसरा केस सुनिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग केस है, ये है Canada का, और बच्चे के ओवरऑल सिक्स बैंड है, एक मॉड्यूल में 5.5 है, बच्चे के टेंथ में 8.2 CGPA है और प्लस टू में 65 है और PCB physics chemistry bio का बच्चा है और 2018 का पास आउट है। अभी इस बच्चे का वीज़ा अप्लाई किया है वहाँ पे कॉलेज में, इसका डिप्लोमा हेल्थ एंड साइंस में आया तो उसमें उसको वीज़ा नहीं मिला। नहीं मिलने के बाद एटलीस्ट नहीं मिला तो एटलीस्ट उसके कैप्स निकलवा लो। कैप्स नहीं निकलवाए, कैप्स नहीं निकलवाए तो एजेंट ने क्या किया, या इन्होंने अपना एजेंट चेंज करके किसी और के पास अप्लाई कर लिया, तो उसने इस बच्चे का एडमिशन वहाँ की एक यूनिवर्सिटी के अंदर डलवा दिया। वहाँ पर उसको बीएससी इन बायो में बीएससी इन बायो में एडमिशन दिलवाया, conditional admission with ELS programme लगाकर, क्योंकि कम था उसका क्या इंग्लिश में एक में 5.5 थे और उसने कंडीशनल एडमिशन भेजा। उस कंडीशनल एडमिशन जब बच्चे का आ गया तो वीज़ा फिर अप्लाई किया। अप्लाई करने के बाद वीज़ा ऑफिसर ने फिर रिफ्यूज़ कर दिया और रिफ्यूज़ करना कैप्स नोट निकाले, उसके अंदर स्पेसिफिकली उसने लिखा है कि ड्यू टू आपको एक तो आपके आईएलटीएस कम है एक मॉड्यूल में, दूसरा आपका जो एडमिशन आया है उस यूनिवर्सिटी से वो कंडीशनल आया है, आपने वहाँ जाकर पहले इंग्लिश करनी है, तो हमें नहीं लगता कि एक आप जेन्युइन student है। अभी देखिए इतना बढ़िया केस है, इसके ऊपर कोई मेहनत नहीं करना चाहता, बस यही चाहता है कि बस डाल दो, वीज़ा आ गया ठीक है, उसके बाद रुलने दो। तो ये केस को बहुत ही बढ़िया केस है, होने वाला केस है, बच्चा अगर दोबारा आईएलटीएस कर ले, क्योंकि उन्होंने अपने आप को एक्सेप्ट कर लिया है कैनेडियन गवर्नमेंट ने कि मैं इस कारण आपका केस रिफ्यूज़ कर रहा हूँ, और उसको हम ठीक करके डालते हैं ना तो नब्बे पचानवे परसेंट चांसेस है वीज़ा मिल जाए। अगर नहीं मिलता ना तो हंड्रेड परसेंट मेरी गारंटी है, अगर इसका केस हम फेडरल कोर्ट में एडमिनिस्ट्रेटिव रिव्यू में डालते हैं, अगर उसके बाद रिफ्यूज़ आती है तो इसको हंड्रेड परसेंट पे वीज़ा मिलेगा Canada का। एटलीस्ट आप इन केसेस को study तो करो, किसी ने study नहीं करना, बस दबा दबा घुमाई जाओ भी मेरे पास ऐसा कुछ करिए, मैंने तो अपनी स्पाउस के साथ जाना है, मुझे ऑप्शंस दीजिए। अभी मेरे पास, इसके पास भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं, इसका हम केस डालेंगे। अभी एक देखिए बहुत ही इंटरेस्टिंग केस हो रहा है मेरे पास, ये चार कंट्री से refused है, चार बारी refused है। सुनिए, बच्चा बीए किया हुआ है ह्यूमैनिटीज़ के साथ, ईटीटी की हुई है, साथ में सिक्स बैंड है बच्चे के। इसके परसेंटेज बता दूं, मैट्रिक में सिक्सटी टू परसेंट है, प्लस टू में सिक्सटी टू परसेंट है, बैचलर में दो हज़ार सात में की हुई है फिफ्टी नाइन परसेंट है, फिर ईटीटी दो हज़ार दस में की सेवेंटी, सेवेंटी परसेंट है, तब से ये टीचर है। और इसका केस छः बैंड है, इसका केस दो बार ऑस्ट्रेलिया से, एक बार न्यूजीलैंड से और एक बार Sweden से refused है। स्टूपिड से स्टूपिड थिंग एजेंट्स के मोटिवेशन में, अगर हमारे पास कोई केस रजिस्टर्ड होता है ना, तो पहले तो मैं अगर माड़ा केस हो तो मैं लेने की कोशिश नहीं करता, अगर फिर भी मेरे साथ रजिस्टर्ड होता है, मैंने बताया कि मेरे पास हंड्रेड कंट्रीज़ के ऑप्शन है, अगर उसने मुझे पंद्रह हज़ार रुपया रजिस्ट्रेशन फ़ीस दी होती ना, मैं तब तक अपनी फिर फ़ीस नहीं लेता, चाहे मैं दस कंट्रीज़ में उसका वीज़ा अप्लाई क्यों ना करूं, जब तक उसका अनदर कंट्रीज़ में वीज़ा नहीं आ जाता। और मेरी फिर कोशिश ये रहती है कि इसकी मैं मैक्सिमम से मैक्सिमम सेविंग करवाऊँ, यहाँ पर कोई एप्लीकेशन फ़ीस भी ना लगे, यहाँ पर कोई फ़ीस भी वीज़ा लगने के बाद जाए, एम्बेसी फीसेस भी रिजनेबल हो, सारा चेक करने के बाद मैं उसको मैं रिस्क फैक्टर में डालता हूँ जब हमारे पास ऐसा क्रिटिकल केस आता है। और ये क्या करते हैं, अपने डॉक्टर को ही चेंज करते रहते हैं, पहले उस कंसल्टेंट के पास गए, उसकी सर्विस नहीं अच्छी लगी, क्योंकि लोग झूठ ज़्यादा बोलते फिर समझ जाते हैं जी, फिर दूसरे को चेंज किया, फिर तीसरे को। अगर हमारे पास ही होते तो एटलीस्ट मैं इस केस को डेफिनेटली किसी ना किसी कंट्री में अच्छी से भेज देता, क्योंकि उनके पास आईएलटीएस था, वो मेरे लिए इंपॉर्टेंट था। अभी रिफ्यूज़ कहाँ से, मैंने फिर बता दिया, दो बारी ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड। और देखो स्टूपिड थिंग क्या की है, इन्होंने अपना वीज़ा Sweden के लिए डाला, Sweden में जब वीज़ा डाला तो वहाँ पर फेक डॉक्यूमेंट लगाकर डाला, तो उन्होंने डॉक्यूमेंट मांग लिया ओरिजिनल चेकिंग के लिए। मैंने फिर बताया, बहुत सारी वीडियोज़ में मैं बार बार बता रहा हूँ कि Sweden में बहुत सारे बच्चों ने फेक डॉक्यूमेंट लगाकर वीज़ा लेने की कोशिश की है, उसके कारण जो जेन्युइन student भी सफ़र हुए हैं। Sweden एम्बेसी ने उन बच्चों को सबको इंटरव्यू के लिए कॉल किया और साथ में कहा कि आप अपनी ओरिजिनल डिग्री लाइए, हमने इसको वेरीफाई करना है। तो बच्चे गए नहीं, बिडरा डाल ली। तो ऐसा ये केस था। अभी मेरे पास आया कि सर हमें ऑप्शन दीजिए कि हमारा क्या हो पाएगा। अभी शेनगन से भी refused है, देख लीजिए Sweden से, और आईएलटीएस भी सिक्स बैंड है, तब भी मैं इस केस को कोई ना कोई कंट्री में भेजूंगा, क्योंकि मेरे पास इस टाइप के भी ऑप्शन है। अगर आपका किसी भी टाइप का क्रिटिकल से भी क्रिटिकल केस है, हमारे पास आइए, Crown Immigration के पास आइए। अगर आपकी प्रोफाइल अप्रोप्रिएट है, Crown Immigration आपको 90 से 95% रिजल्ट प्रोवाइड करेगी। आपको सजेस्ट कर सकती है कि आपका हम केस कौन सी कंट्री के अंदर डालें, अगर आपने वहाँ पर हायर स्टडीज़ के लिए जाना है, चाहे आपने वहाँ पर टूरिज्म के लिए जाना है। तो अगर आप इस टाइप की Case study रेगुलर देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे हुए बेल आइकन को जरूर पुश करें। अगर आप भी अपना केस हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं, जिसके अगर आपका केस ऐसा हो जिसमें और लोगों का भला हो सकता है, हेल्प हो सकती है, तो आप भी हमें अपना केस भेजिए ताकि हम उसकी भी वीडियो बनाकर लोगों को अवेयर करें, क्योंकि लोग इस टाइप के जो एजेंटों के हाथों चढ़ जाते हैं वहाँ से बच सकें और इस टाइप की मिस्टेक्स ना करें बार बार। तो हमारे चैनल के ऊपर इस टाइप के बहुत सारे Case study है, अगर उनको भी देखना चाहते हो हमारे चैनल को ब्राउज करके देख सकते हैं। और लास्ट में मेरी यही रिक्वेस्ट है, अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगी उसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.